हेलो दोस्तों, मैं हूं वैभव और आप देख रहे हैं Beats for Biology. India's best biology crash course में आज बात करेंगे क्लास ट्वेल्थ की एक ऐसी चैप्टर के बारे में जहां से NEET एग्जाम में दो से तीन क्वेश्चंस डायरेक्ट पूछे जाते हैं NCERT के लाइनों से, और वो चैप्टर है organism एंड पॉपुलेशन। ये एक थियरी लेक्चर है, तुम्हें Practice Session की जरूरत है क्योंकि प्रैक्टिस किए बिना ये पता नहीं चलेगा कि NCERT से आखिर क्वेश्चंस कहां से पूछे जाते हैं। तो NCERT से जितने भी क्वेश्चंस एक्सट्रैक्ट हो सकते हैं आज की class से, उसको हम प्रैक्टिस करने वाले हैं Unacademy के स्पेशल class में। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, उसे एनरोल करो और वो सेशन को फ्री में देखने के लिए मेरा Referral Code को इस्तेमाल करो, KUMARLIVE, K U M A R L I V E. मुझसे लगभग एक लाख सत्तर हजार से ज्यादा बच्चे पढ़ चुके हैं और मुझसे हमेशा जुड़े रहने के लिए Telegram Channel को तुम ज्वाइन कर सकते हो, Beats For Biology Telegram Channel. ये Telegram Channel पे मेरे पीडीएफ नोट्स अवेलेबल होते हैं, एग्जाम के इंपॉर्टेंट अपडेट्स होते हैं और डेली जो क्लासेस मेरी होती हैं थियरी प्लस Practice Session, उसके लिंक यहीं पे मिलती है तुम्हें। ये हंड्रेड डेज का जो crash course चल रहा है, जिसे इंडिया के लाखों बच्चों ने अभी तक देखा है, उसमें रोज सुबह नौ बजे और रोज रात नौ बजे Unacademy के स्पेशल class में हम मिलते हैं, जहां पे रोज डेढ़ सौ से ज्यादा क्वेश्चंस का प्रैक्टिस करते हैं हम। अगर ऐसे ही करते चले तो NEET एग्जाम तक बीस हजार से ज्यादा NCERT के एमसीक्यूज हम प्रैक्टिस कर चुके होंगे। मेरे जितने भी sessions हैं सबको फ्री में अनलॉक करने के लिए इस कोड का इस्तेमाल करें, KUMARLIVE। ये कोड मेरे तरफ से तुम्हें एक गिफ्ट है, जब सारे sessions तुम फ्री में मेरे देख पाओगे। Unacademy Plus का प्लेटफॉर्म और Unacademy आइकनिक का प्लेटफॉर्म, दोनों प्लेटफॉर्म Unacademy पे हैं। ये Unacademy का पेड प्लेटफॉर्म है जो कि बहुत ही सस्ता है। इतने सस्ते में तुम्हें बहुत ही अच्छी एजुकेशन मिल रही है। इंडिया के बेहतरीन Teachers Unacademy Plus पे पढ़ा रहे हैं और Unacademy के आइकनिक प्लेटफॉर्म को तुम ज्वाइन करोगे तो वहां एक पर्सनल कोच मिलते हैं जिनके साथ तुम अपने प्रिपरेशन को अंजाम दोगे। Unacademy के दोनों प्लान हैं ये, तुम कोई भी प्लान चूज कर रहे हो तुम्हें KUMARLIVE कोड को यूज करना चाहिए, तुम्हें इंस्टेंट डिस्काउंट मिलेगा, maximum possible discount Beats For Biology की तरफ से मिलेगा ये कोड यूज करने से, KUMARLIVE। हम बात करेंगे आज Ecology की। चार चैप्टर्स हैं, टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस यहां से जो हैं वो दस हैं, तीन, तीन, दो और लगभग दो से तीन, मीन्स दस से ग्यारह क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं। ये हैं रामदेव मिश्रा। कहते हैं Ramdev Mishra is the father of ecology in India. Revered का मतलब होता है रिगार्डेड। इन्हें सम्मान के साथ फादर ऑफ Ecology बोला जाता है और फादर ऑफ Ecology हमारे इंडिया के हैं ये। Organism एंड पॉपुलेशन, कोई बच्चा मुझे बताएगा कि ये जो डायग्राम है ये कौन से फेनोमेनन को सॉर्ट कर रही है? ये जो डायग्राम है ये म्यूचुअलिज्म को शो आउट कर रही है। इस चैप्टर का नाम है Organism एंड Population और इसमें दो ही टॉपिक पढ़ने हैं, पहला Organism एंड एनवायरनमेंट, फिर पॉपुलेशन। आज हम लोग इस टॉपिक को डील करेंगे, Organism एंड इट्स एनवायरनमेंट। सबसे पहले कुछ कहानियों के साथ ये चैप्टर स्टार्ट होती है। हमारी दुनिया पूरी की पूरी जो है उसके बारे में यहाँ पे चर्चा है। एक कितनी सिंपल फॉर्म से कितनी कॉम्प्लेक्स कोई चीज हो सकती है, वही चीज यहाँ पे बताया गया है। कहानी कहीं ना कहीं बहुत ही छोटी लेवल से स्टार्ट होती है। Macromolecule, cell, tissue, organ, organ system, individual, population, community, ecosystem और बायोम। कहां एक छोटा लेवल सेल से कहानी स्टार्ट हुई, लिविंग कहानी, और कहां बायोम, बायोस्फीयर तक की बात हम करने लगे। छोटी-छोटी चीजें ही मिलकर बड़ी रूप ले लेती हैं। छोटे-छोटे स्टेप्स ही हमें सक्सेस की तरफ ले जाते हैं। यहां पे कई तरह के क्वेश्चंस उठते हैं। पहला सवाल अगर हम बोलें कि how does the bird sing और why does the bird sing, दो तरह के सवाल यहां पे उठते हैं। अगर हम बात करें कि चिड़िया कैसे गाती है तो इसके पीछे के जो मैकेनिज्म है हमें वो देखना होगा। लेकिन अगर क्वेश्चन पूछें वाई तो हमें सिग्निफिकेंस को जानना होगा। हमारा जो पहला क्वेश्चन था चिड़िया आखिर कैसे गाती है, तो उसके पास एक वॉइस बॉक्स होता है और एक वाइब्रेटिंग बोन होती है जिसका नाम होता है सिरिंक्स। जैसे हमारे पास तो लैरिंग्स है तो इनके पास सिरिंक्स होता है। बस छोटी सी चीजें हैं, ध्यान रखेंगे ये। इसके बाद दूसरा सवाल था कि आखिर वो क्यों गाती है, तो अपने पार्टनर को अट्रैक्ट करने के लिए, कम्युनिकेट करने के लिए वहां पे वो गाती है। ब्रीडिंग सीजन में वो वहां पे चिड़िया गाती है। अब यहां पर कई तरह के सवाल दे रखे हैं एनसीईआरटी ने। पहला, नाइट ब्लूमिंग फ्लावर्स जो होते हैं वो आखिर व्हाइट क्यों होते हैं? नाइट ब्लूमिंग फ्लावर्स व्हाइट इसलिए होते हैं क्योंकि रात को जो लाइट आती है, जैसे मून से लाइट जो आती है, वो लाइट रिफ्लेक्टिंग प्रॉपर्टी होती है ये प्लांट में, तो लाइट को रिफ्लेक्ट कर देते हैं जिसके कारण वो व्हाइट दिखाई देता है। दूसरा, जैसे रात की रानी बहुत ही फेमस प्लांट है जिसमें से बहुत ही सुन, बहुत ही खुशबू निकलती है, बहुत ही अच्छा फ्रेग्रेंस आता है, तो इसके चलते इनको इंसेक्ट आराम से पॉलिनेट कर देते हैं। दूसरा सवाल है, how does the bee know which flower has nectar.
बी में एक टाइप होता है जिसका नाम है स्काउट बी। वो खोजने का ही काम करती है कि कहाँ बी, कहाँ हनी बी वहाँ पे मौजूद है। तो ये काम इसका होता है। एक बार वो देख लेती है कि यहाँ पे, यहाँ पे हनी बी है, तो वो वहाँ पे घूमने लगती है कि इसी के आसपास में यहाँ पे हनी मौजूद है। इसके बाद नेक्टर मौजूद है। इसके बाद कैक्टस की अगर बात करें तो कैक्टस के पास कांटे क्यों होते हैं? तो कैक्टस के पास कांटे दो रीजन से हैं। एक तो प्रोटेक्शन बोल सकते हैं कि कोई भी ब्राउजिंग एनिमल्स वहाँ पे आएँगे नहीं, गाय भैंस वहाँ आ नहीं सकते। दूसरा, ट्रांसपिरेशन को ये कम करते हैं, ट्रांसपिरेशन को रिड्यूस करते हैं। अब ये ट्रांसपिरेशन क्या है? तो प्लांट में के एरियल पार्ट से मीन्स रूट हो, स्टेम हो सकता है, फ्लावर्स हो सकता है, पत्तियाँ हो सकती हैं, यहाँ से जो एक्सेस वाटर का लॉस होता है हम इसे ही ट्रांसपिरेशन कहते हैं। तो ओवरऑल इनमें ट्रांसपिरेशन काफी कम देखने को मिलता है। इसके बाद है चीक, जो छोटे-छोटे मुर्गे के बच्चे होते हैं वो अपनी माँ को कैसे पहचान लेते हैं? तो जब भी कोई बच्चा पैदा हुआ अंडे से, जैसी उसकी हैचिंग होती है, जैसी बाहर इस दुनिया में आया, उसके सामने जो भी उसे दिखेगा, जिसको वो टच करेगा, उसे ही वो अपनी मम्मी समझ बैठता है। इस प्रोसेस को बोलते हैं इम्प्रिंटिंग। ये चीज याद रखेंगे, इस प्रोसेस को इम्प्रिंटिंग कहते हैं, जिससे वो अपनी मदर को पहचान पाता है। अब यहाँ से हमारा जो चैप्टर है वो स्टार्ट होता है। Ecology की बात करें अगर, तो Ecology और कुछ नहीं, Ecology एक सब्जेक्ट है जिसमें हम ऑर्गेनिज्म और जो एनवायरनमेंट है उनकी हम यहाँ पे स्टडी करते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे मानकर चलो इस दुनिया में जितने भी बायोटिक हैं, तीन ही तरह के बायोटिक हो सकते हैं, प्लांट, एनिमल और माइक्रोब्स। अगर बायोटिक का इंटरेक्शन किसी दूसरे बायोटिक के साथ हो तो हम इसे Ecology की स्टडी कहेंगे। अगर बायोटिक का इंटरेक्शन किसी दूसरे एबायोटिक के साथ हो तो हम इसे बोलेंगे इंटरेक्शन। ये पार्ट Ecology के अंदर ही स्टडी की जाती है। बायोटिक बायोटिक के भी इंटरेक्शन को हम Ecology कहेंगे, बायोटिक और एबायोटिक के भी इंटरेक्शन को हम Ecology कहेंगे। यही लाइन NCERT कहना चाह रही है। Ecology is a subject which studies the interactions among organisms biotic and between the organisms biotic and biotic and its physical environment means abiotic environment. Okay? Ecology चार लेवल पे बायोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन को बताती है। लेवल तो और भी हैं, organism, population, community, biome, biosphere, बहुत सारे हैं, लेकिन यहाँ पे NCERT चार चीजों को देती है, ऑर्गेनिजम्स, पॉपुलेशन, कम्युनिटी और बायोम। इसी चार लेवल पे पूरे Ecology को हम आराम से स्टडी कर सकते हैं। इस चैप्टर में हम ऑर्गेनिज्म और पॉपुलेशन लेवल की बात करेंगे।
सबसे पहला ऑर्गेनिज्म एंड एनवायरनमेंट हमारा ये टॉपिक है। सबसे पहली लाइन बहुत ही खूबसूरत, Ecology at the organismic level is essentially physiological ecology. तुम जानते हो ना, इस दुनिया में कई सारे तो ऐसे ऑर्गेनिज्म हैं जो जीरो डिग्री पे सर्वाइव करते हैं, हंड्रेड डिग्री पे सर्वाइव करते हैं, डीप ओशियंस में सर्वाइव करते हैं। सबका अलग-अलग हैबिटेट में सर्वाइव कर पाना क्या उनकी फिजियोलॉजी डिसाइड करता है? जैसे इंसान दुनिया के किसी भी हैबिटेट में रह सकते हैं जाकर, क्यों रह पा रहे हैं? हमारी बॉडी की जो फिजियोलॉजी है वो अलग है, जीरो डिग्री वाले ऑर्गेनिज्म की फिजियोलॉजी अलग है, तो सब ऑर्गेनिज्म की फिजियोलॉजी अलग-अलग होती है। तो organismic level is essentially physiological ecology, जहां से हम अंडरस्टैंड कर पाते हैं अलग-अलग ऑर्गेनिज्म जो हैं वो अलग-अलग एनवायरनमेंट के लिए हैं, वहां सर्वाइवल भी कर पाते हैं और वहां रिप्रोडक्शन भी कर पाते हैं। अगर कोई सिर्फ सर्वाइव कर पाए और उस कंडीशन में वो रिप्रोड्यूस ना कर पाए तो हम उसे स्पेसीज का दर्जा आगे नहीं देंगे। क्यों? क्योंकि वो स्पेसीज तो खत्म हो जाएगी ना एक दिन। सर्वाइवल के साथ रिप्रोडक्शन जरूरी है, कंटिन्यूटी ऑफ स्पेसीज जरूरी है। इसके बाद पिछले क्लासेस में, बचपन की क्लासेस में तुमने देखा होगा, प्लैनेट्स हमारे रोटेट करते हैं सन के अराउंड और इसी से मौसम के बदलाव देखे जाते हैं। एनुअल वेरिएशंस इसी के चलते देखे जाते हैं। बहुत सारी चीजें हैं, टेम्परेचर की इंटेंसिटी क्या है, टेम्परेचर का ड्यूरेशन क्या है, ये सबसे मौसम बदलते हैं। गर्मी का मौसम है, इंटेंसिटी बहुत ज्यादा होता है लाइट का, इसके कारण गर्मी होती है, है ना। तो ये सब चीजें बचपन में पढ़ाई जाती थी। यहां पे बात करेंगे प्रेसिपिटेशन एक टर्म है, वो इंपॉर्टेंट है। प्रेसिपिटेशन में दोनों चीजों को पहले इंक्लूड करेंगे, रेनफॉल को और स्नोफॉल को इंक्लूड यहां पे करेंगे। कुछ बायोम्स की चर्चा है, पहले इस डायग्राम को समझें। इस डायग्राम को पहले याद करने की कोशिश बिल्कुल ना करें, भूल जाएंगे। क्या है इस डायग्राम में? एक तरफ बात करें तो मीन, मीन एनुअल टेम्परेचर है, एक तरफ बात किसकी चली है, टेम्परेचर के बारे में, और एक तरफ बात है प्रेसिपिटेशन। इसमें तुम रेनफॉल या स्नोफॉल कंसीडर कर सकते हो, क्योंकि ये जो आर्कटिक और अल्पाइन टुंड्रा है, यहां बारिश तो नहीं होती, यहां बर्फ की बारिश होती है, तो यहां पे स्नोफॉल को कंसीडर किया जाएगा। ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में बारिश होती है, तो प्रेसिपिटेशन में दोनों चीजों को इंक्लूड करते हैं, रेनफॉल प्लस स्नोफॉल। काम की चीज, ये बारिश का लेवल है, मिस रेनफॉल का लेवल है। अगर बारिश बहुत ज्यादा होती है तो बोलेंगे ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में बहुत ज्यादा बारिश होती है, सब लोग जानते हैं। तो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट का जो कर्व देख रहे हो वो काफी ज्यादा है। टेम्परेचर के मामले में भी ये ज्यादा है, लगभग 25 से 30 डिग्री सेल्सियस यहाँ की टेम्परेचर नॉर्मल रहती है। इसके बाद अगर बात करें कोनीफेरस फॉरेस्ट, तुम्हें लग भी रहा होगा कि कोन जैसा देखने को मिल रहा है, तो इसे कोनीफेरस फॉरेस्ट बोलेंगे। यहां की जो बारिश है लगभग 250 सेंटीमीटर के आसपास होती है।
कोनिकल शेप का, तो नाम रखा गया कोनिफेरस फॉरेस्ट। यहां बर्फ की भी बारिश होती है यहां पे। इसके बाद टेम्परेट फॉरेस्ट, जहां बारिश की बात करें लगभग 200 से 250 सेंटीमीटर में होती है। तुम यहां जानते हो आर्कटिक और अल्पाइन टुंड्रा में यहां बहुत ज्यादा बर्फ की बारिश होती है, लेकिन वो करीब 100 टू 150 सेंटीमीटर तक ही वो होगी। इसके बाद डेजर्ट में बात करें, बारिश होती भी नहीं है और टेम्परेचर ज्यादा होता है यहाँ का, तो डेजर्ट को हमने इधर रख दिया। बाकी ये ग्रासलैंड है जो डेजर्ट से कहीं ना कहीं बेहतर है, जहां पे बारिश बहुत तो नहीं होती, लेकिन यहाँ का टेम्परेचर भी एक नॉर्मल टेम्परेचर यहाँ पे रहता है। तो एग्जाम में जब भी लेबलिंग के लिए आए तो आराम से तुम ये टेम्परेचर और रेनफॉल के बेसिस पे कर सकते हो। जहां ज्यादा बारिश होगी सबसे पहले लगाएंगे ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट। जहां बर्फ की बारिश बहुत ही कम होती है, टेम्परेचर लगभग 0 डिग्री 10 डिग्री सेल्सियस माइनस में जो रहता है, तो उसकी बात करेंगे तो आर्कटिक और अल्पाइन। कोन जैसा मिले तो कोनिफेरस लगा देना। गर्मी और जहां बारिश भी ना हो डेजर्ट की बात करेंगे, और ग्रासलैंड और टेम्परेट तो आराम से लगा ही सकते हो, सिंपल सी बात है। अब इसके बाद दो वर्ड यहां पे यूज किए गए हैं, एक रीजनल और एक लोकल। रीजनल और लोकल को कुछ इस तरह से समझें कि एक रीजन की बात चल रही है तो एक जंगल की बात चल रही है, एक लोकल की बात चल रही है तो एक पेड़ की बात चल रही है। पूरे जंगल की बात रीजनल वेरिएशन, एक पेड़ की चेंज वो हो जाएगी लोकल वेरिएशन। तो यहां पे अगर बात करें हम तो एक बायोम की बात करें तो एक बायोम की अलग-अलग हैबिटेट होती है। डेजर्ट की बात करूं अलग हैबिटेट है, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट की बात करूं अलग है वो। Major biomes of India diagram में शो किया गया है। हमारा जो प्लेनेट अर्थ है इस पे लाइफ ऐसे ऐसे जगह पे सरवाइव करता है जहां पे रह पाना बहुत ही मुश्किल है। राजस्थान के डेजर्ट में भी लाइफ सरवाइव करते हैं ना, वहां की चिलचिलाती गर्मी में भी सरवाइव करते हैं ना। मेघालय फॉरेस्ट जो पूरे साल पानी में डूबा हुआ रहता है वहां पे भी लाइफ सरवाइव करते हैं ना। डीप ओशियन के ट्रेंचेस, जैसे मानकर चलो ओशियन है, ओशियन में इस तरह की ट्रेंचेस मिलती है, यहां पे भी लाइफ सरवाइव करते हैं ना। झरनों में भी सरवाइव करते हैं। परमाफ्रोस्ट, परमाफ्रोस्ट का मतलब होता है ट्री लेस बायोम, जहां पे पेड़ नहीं है, बर्फ से ही पूरी ढकी होती है मिट्टी। पोलर रीजन्स में भी सरवाइव करती है लाइफ, हाई माउंटेन के टॉप्स पे भी, थर्मल स्प्रिंग्स में भी, और बाकी अगर बात करें वैसे जगह जहां पे गड्ढे में बदबू आ रही है वहां से। इसके अलावे हमारे इंटेस्टाइन में भी हंड्रेड्स ऑफ स्पेसीज माइक्रोब्स के रहा करते हैं, जिसमें इकोलाई के बारे में तो सबने सुना होगा। नेक्स्ट, ये देखें, ये यहां पर जो बात की जा रही है चार तरह की फॉरेस्ट बताई जा रही है। सबसे पहला जो है ये ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट है और ये डेसिडुअस फॉरेस्ट है। ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट देखने से लग रहा होगा कि यहां बारिश होने ही वाली है अब, ये डेसिडुअस फॉरेस्ट है ये। इसके बाद ये डेजर्ट है और ये सी कोस्ट है।
सी कोस्ट समंदर के बगल का इलाका। What are the key elements that led to so much variation in the physical and chemical conditions of different habitat? ये कुछ एबायोटिक फैक्टर ही होते हैं, जैसे light, temperature, water, soil, air. सबसे इंपॉर्टेंट इसमें ये सब चीजों के बारे में बताया गया है, जिसको हम लोग डिटेल में यहाँ पे पढ़ेंगे आगे। फिजिको केमिकल कंपोनेंट कहने का मतलब एबायोटिक कंपोनेंट के बारे में बोला गया है। कहते हैं कि फिजिको केमिकल कंपोनेंट ही जो होता है किसी भी ऑर्गेनिज्म के हैबिटेट को कंसीडर नहीं करता है। जिस हैबिटेट में अगर कोई रह रहा है तो उस जगह के बहुत सारे बायोटिक फैक्टर भी तो मदद करेंगे ना, बहुत सारे बायोटिक फैक्टर भी तो नुकसान पहुंचाने का काम करेंगे ना। जैसे एक जंगल है, एक जंगल का लाइट कितना है, वाटर कैसा है, टेम्परेचर कितना है, सॉइल कैसा है, ये सब चीजें डिपेंड करती हैं। लेकिन मानकर चलो एक अंजीर का पेड़ है, तो अंजीर को, पेड़ को पॉलिनेट करने के लिए क्या वहां पे वॉस्प चाहिए ना, जो कीड़ा उसे आकर पॉलिनेट करने का काम करेगा। तो आपस में ये इंटरैक्शन से ही ये पॉसिबल हो पाता है। वहां पे पैथोजेंस रहते हैं, पैरासाइट, प्रिडेटर, कॉम्पिटिटर, सब लोग आपस में इंटरेक्ट कर कर रहते हैं। किसी को उसमें फायदा होता है, किसी को उसमें नुकसान होता है। अगर बात करें ऑर्गेनिज्म, नेचुरल सिलेक्शन, जो सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट है उसकी ही यहां पे सिलेक्शन होती है। तो ऐसे ऐसे एडेप्टेशंस इवॉल्व हुए हैं और सब अपने अपने हैबिटेट में सर्वाइव करते हैं और उसके बाद रिप्रोड्यूस करते हैं। कोई भी ऑर्गेनिज्म तभी इस दुनिया में रह पाएगा जब जिसने नेचुरल सिलेक्शन को फेस किया और वो वहां पे सर्वाइव रह पाया। यहां जो बात चल रही है नीश की बात चल रही है, या नीके कह सकते हो इसे। नीके इक्वल टू पहले तो नीचे लिखे यहां पे functional role plus habitat. Functional role plus habitat को ही हम नीश कहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे डियर, डियर कहां रहता है? ग्रासलैंड में। ग्रासलैंड में रहता है, वो उसका हैबिटेट हो गया। ग्रासलैंड में करता क्या है? वो ग्रेजिंग करता है, वो उसका फंक्शनल रोल हो गया। Each organism has an invariably defined range of conditions that it can tolerate, diversity in the resources it utilizes and a distinct functional role in the ecological system. सबको मिलाकर हम नीश कहते हैं। कहने का मतलब जिस हैबिटेट में वो रह रहा है वहां सर्वाइव करने के लिए उसके पास एडेप्टेशंस तो होने ही चाहिए। तो उसके हैबिटेट के बारे में दो लाइनें हैं ऊपर की। अब यहां से कुछ एबायोटिक फैक्टर की बात चलेगी। सबसे पहला टेम्परेचर। क्या टेम्परेचर ही सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है? एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ। Temperature is the most important ecological relevant environmental factor. पूछा जाए पहले नंबर पे सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर कौन है? टेम्परेचर। दूसरे नंबर पे पानी।
तुम ये अवेयर होगे कि जो एवरेज टेम्परेचर की बात करें वो हर एक सीजन में वेरी करता है। यहां पर काम की चीज क्या है? सबसे पहला चीज इक्वेटर। जियोग्राफी में सब लोग पढ़ते हैं इक्वेटर के बारे में। अगर हम इक्वेटर से पोल की तरफ जाते हैं तो टेम्परेचर घटने लगता है। इक्वेटर पे अगर मानकर चलो 40 डिग्री है तो पोल की तरफ जा रहे हैं तो वो माइनस में टेम्परेचर होने लगती है। अगर टेम्परेचर माइनस में हो रहा है तो स्पेसीज की भी नंबर इक्वेटर से पोल तक जाते हुए लगातार घटती ही जाती है। Decreases progressively from the equator toward the pole. और वहीं अगर प्लेन से माउंटेन की तरफ चलें, मीन्स बोल सकते हैं यहां पर हमने लैटिट्यूड बढ़ाया था, इक्वेटर से पोल की तरफ जा रहे थे, अगर प्लेन से टॉप की तरफ जा रहे हैं तो ऑल्टीट्यूड बढ़ाने का काम कर रहे हैं। तो यहां पे भी बात करें तो टेम्परेचर डिफरेंस आता है। Sub zero level in the polar areas and high altitudes to 50 degree Celsius. बात समझ में आ रही होगी। पोलर एरियाज में हम गए जब इक्वेटर से तो वहां टेम्परेचर काफी कम हो गया, लगभग बात करें तो सब जीरो, जीरो से भी नीचे, मीन्स माइनस में। और बाकी high altitudes to 50 degree Celsius. जब तुम जैसे जैसे ऊपर चढ़ते चले गए पहाड़ों पे तो टेम्परेचर ऊपर ज्यादा होने लगा। तो ओवरऑल अगर बात करेंगे तो 50 डिग्री सेल्सियस से कम होता है, मीन्स नीचे का टेम्परेचर कम होगा। ऊपर की बात करेंगे तो धीरे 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 टेम्परेचर जो है वो माइनस में होने लगेगा। क्लियर है यहां तक? आगे बात करें समर सीजन में ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट की अगर बात करें तो 50 डिग्री सेल्सियस से भी ज्यादा हो जाता है, ये बात की गई है। अगर बात करें लैटिट्यूड के रिस्पेक्ट में ही ये बात की गई है। इसके अलावा मतलब ओवरऑल ये बताया गया है ना कि इक्वेटर से अगर तुम दूर जाओगे तो टेम्परेचर घटने लगेगा। नेक्स्ट, कुछ ऐसे हैबिटेट भी हैं जहां थर्मल स्प्रिंग्स रहते हैं, जहां डीप सी हाइड्रोथर्मल वेंट्स में भी ऑर्गेनिज्म सर्वाइव करते हैं, जहां का टेम्परेचर लगभग 100 डिग्री सेल्सियस से ज्यादा हो जाता है। जनरल नॉलेज की बात है, मैंगो ट्री कभी भी कनाडा में ग्रो नहीं करते, जर्मनी में ग्रो नहीं करते, टेम्परेट कंट्री है ये सब, यहां पे ग्रो ये नहीं करते क्योंकि टेम्परेचर सूटेबल नहीं है। इसके बाद स्नो लेपर्ड्स की बात करें तो ये केरला के जंगलों में नहीं मिलेंगे। ट्यूना फिश जो एक टाइप की बोनी फिश होती है, जो एक टाइप की ऑस्ट्रिच है, ये नहीं मिलती ट्रॉपिकल लैटिट्यूड्स के अलावे, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट के अलावे जल्दी कहीं नहीं मिलती ये। अब यहां पे बात करें टेम्परेचर के लिविंग ऑर्गेनिज्म पे कई सारे फायदे हैं। टेम्परेचर हमारे एंजाइम्स के काइनेटिक को चेंज कर देता है। अगर काइनेटिक एनर्जी हमारे एंजाइम्स की चेंज हो गई तो मेटाबॉलिक एक्टिविटी तो ऐसे ही चेंज हो जाएगी। मेटाबॉलिक एक्टिविटी अगर हमारी चेंज हुई तो हमारी फिजियोलॉजी तो ऐसे ही चेंज हो जाएगी।
बहुत कम ही ऑर्गेनिज्म हैं जो टॉलरेट कर पाते हैं वाइड रेंज ऑफ टेम्परेचर। वैसे ऑर्गेनिज्म जो वाइड रेंज ऑफ टेम्परेचर को टॉलरेट कर पाते हैं, हम उन्हें नाम देते हैं यूरीथर्मल का। जैसे हम यूरीथर्मल हैं, सारे के सारे मैमल्स यूरीथर्मल हैं, सारे के सारे बर्ड्स यूरीथर्मल हैं, लेकिन सारे रेप्टाइल्स, सारे एम्फीबियंस, सारी मछलियां ये स्टीनोथर्मल हैं, ये नैरो रेंज ऑफ टेम्परेचर को टॉलरेट कर पाती हैं। अगर मैं और तुम शिमला गए तो सरवाइव कर सकते हैं, मैं और तुम जैसलमेर गए तो सरवाइव कर सकते हैं, लेकिन ऐसा रेप्टाइल्स एम्फीबियंस के साथ नहीं होगा, वो बेचारे मारे जाएंगे टेम्परेचर डिफरेंस के चलते। और ज्यादातर जो मिलते हैं वो क्या मिलते हैं, ज्यादातर वाले स्टीनोथर्मल। तो इस दुनिया में बात करें तो 2 से 3% ही ऑर्गेनिज्म ऐसे हैं जो यूरिथर्मल में आते हैं और बाकी के सारे के सारे स्टीनोथर्मल में आएंगे। ये जो लेवल है थर्मल टॉलरेंस की अलग-अलग स्पीसीज की, उसी हिसाब से दुनिया में अलग-अलग कोनों में वो फैल पाए हैं। स्नो लेपर्ड्स पहुंच चुका है, मैमल ही है, और वो पहुंच चुका है minus zero degree Celsius, minus ten degree Celsius में भी। क्यों? क्योंकि वो टेम्परेचर को टॉलरेट कर पा रहा है। पेंगुइन भी सर्वाइव कर पाता है वहां पे। Can you think of a few eurythermal, मैंने एग्जांपल तुम्हें बता ही दिया। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। कुछ हाल फिलहाल के सालों में ये बहुत ही कंसर्न में आया है कि लगातार हमारा जो ग्लोबल टेम्परेचर है वो बढ़ता जा रहा है। चैप्टर नंबर 16 में से डिटेल में पढ़ेंगे। कहते हैं अगर ऐसा ही ये ट्रेंड कंटिन्यू रहा, would you expect the distributional range of some species to be affected? जो डिस्ट्रीब्यूशनल रेंज है वो कैसे अफेक्टेड होगा, थोड़ा समझें जरा इस बात को। ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट जहां का टेम्परेचर 35-40 डिग्री सेल्सियस के आसपास है, अगर ऐसे ही वहां पे टेम्परेचर बढ़ता रहा तो क्या ट्रॉपिकल वाले टेम्परेट में शिफ्ट कर जाएंगे? जो टेम्परेट वाले हैं क्या वो पोलर एरियाज की तरफ शिफ्ट कर जाएंगे? तो ये ऐसे ही शिफ्टिंग चलेगी, डाइवर्सिटी लगातार कम होता जाएगा। इसके बाद है टॉपिक वाटर। टेम्परेचर देख चुके, most important ecologically relevant environmental factor था, दूसरे नंबर पे ये है water is another the most important factor influencing the life of organism. ये हम जानते हैं कि हमारी जिंदगी कहां से स्टार्ट हुई थी, पानी से ही। जो पहली बार लाइफ हमारे अर्थ पे आया था वो पानी से ही जिंदगी हुई थी स्टार्ट। बिना पानी के हम जिंदगी की कल्पना नहीं कर सकते। पानी जो अवेलेबिलिटी है डेजर्ट्स में बहुत कम है, इसलिए तो डेजर्ट्स में बहुत कम ही ऑर्गेनिज्म सर्वाइव कर पाते हैं और उनमें कुछ स्पेशल तरह के एडेप्टेशंस होते हैं। जैसे कंगारू रैट की बात करें, कभी जिंदगी में पानी नहीं पीता। कंगारू रैट आखिर पानी लेता कैसे है? तो कंगारू रैट जब सीड खाता है उसके थ्रू ही जो उसमें ऑक्सीडाइज होती हैं चीजें और जो बाई प्रोडक्ट में पानी मिलता है उसे अपने बॉडी में इस्तेमाल करता है। तुम बोलोगे कैमल के बारे में, वहां पे भी फिजियोलॉजिकल एडेप्टेशन के कारण ही वो सर्वाइव कर पाते हैं।
प्रोडक्टिविटी और डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो प्लांट की बहुत ज्यादा डिपेंड करता है पानी पे। ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में बात करें तो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट की जो प्रोडक्टिविटी है वो काफी अच्छी है, क्योंकि पानी भी वहां लगातार होता रहता है। इसके अलावे अगर बात करें, बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स हैं जो ओशियंस में, लेक्स में और रिवर्स में रह रहे हैं। तुम्हें लगता होगा कि उन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, लेकिन उनके लिए सैलिनिटी, सॉल्ट की कंसंट्रेशन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर होती है जो उन्हें झेलना पड़ता है। वहां के पानी की क्वालिटी उनको सबसे ज्यादा ख्याल रखना होता है। केमिकल कॉम्पोजिशन पानी का कैसा है, पानी का पीएच कैसा है, अगर इसमें गड़बड़ होगा तो ऑर्गेनिज्म के सर्वाइवल पे खतरे मंडराने लगेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट है सॉल्ट का कंसंट्रेशन, जिसे सैलिनिटी में हम मेजर करते हैं, पीपीटी में मेजर करते हैं, मींस पार्ट्स पर थाउजेंड में मेजर करते हैं। इनलैंड वाटर की बात अगर करते हैं हम, तो यहां पर मानकर चलो पार्ट्स पर थाउजेंड बोला जा रहा है, तो एक हजार अगर पानी के मॉलिक्यूल हैं तो उसमें पांच सॉल्ट के मॉलिक्यूल होते हैं। ये यहां पे बताना चाह रही है एनसीईआरटी। समंदर या ओशन की बात करें तो एक हजार अगर पानी के मॉलिक्यूल हैं तो वहां पे तीस से पैंतीस वहां पे सॉल्ट के मॉलिक्यूल होते हैं। लेकिन अगर हाइपर सलाइन लगून्स की बात करें, जैसे डेड सी जहां नमक ही नमक है, वहां अगर एक हजार सॉल्ट के पानी के मॉलिक्यूल हैं तो वहां उसमें सौ से ज्यादा वहां पे सॉल्ट के मॉलिक्यूल देखने को मिलेंगे। ये बात यहां पे एनसीईआरटी पीपीटी के फॉर्म में बताना चाह रही है। कुछ ऑर्गेनिज्म ऐसे हैं जो कि वाइड रेंज ऑफ सैलिनिटी को टॉलरेट करते हैं, यूरीहेलाइन कहा जाएगा। कुछ ऐसे हैं जो नैरो रेंज को करते हैं, स्टेनोहेलाइन। वहां पे टेम्परेचर था, यहां पे सैलिनिटी है। वाइड रेंज ऑफ टेम्परेचर को जो टॉलरेट कर पाए, नाम क्या हो जाएगा? यूरीथर्मल। जो वाइड रेंज ऑफ सैलिनिटी को टॉलरेट कर पाए, नाम यूरीहेलाइन। इसके अलावे अगर कोई नैरो रेंज ऑफ टेम्परेचर को टॉलरेट कर पाए, नाम स्टीनोथर्मल। अगर कोई नैरो रेंज ऑफ सैलिनिटी को टॉलरेट कर पाए, नाम स्टीनोहेलाइन। आगे बहुत सारे फ्रेश वाटर एनिमल्स हैं, वो ज्यादा लंबे समय तक सी वाटर में नहीं सर्वाइव कर सकते। वैसे ही जो बहुत सारे सी वाटर के ऑर्गेनिज्म हैं वो फ्रेश वाटर में सर्वाइव नहीं कर पाते, क्योंकि सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम आता है वो है ओस्मोटिक प्रॉब्लम्स। ओस्मोसिस को झेल नहीं पाते, बहुत सारे ओस्मोटिक प्रेशर वगैरह के प्रॉब्लम हैं जो वो फेस नहीं कर पाते। अगली एबायोटिक फैक्टर है जिसका नाम है लाइट। लाइट की अगर बात करें, बहुत सारे प्लांट्स की बात करें अगर, तो लाइट का प्रोडक्शन, लाइट के ही थ्रू खाने का प्रोडक्शन यहां पे हो पाता है। फोटोसिंथेसिस एक ऐसी प्रोसेस है ताकि तभी वो पॉसिबल है जबकि सनलाइट हमारे अर्थ पे अवेलेबल है। और तुम जानते हो सनलाइट एक अल्टीमेट सोर्स ऑफ एनर्जी है। ये चला गया ना तो दुनिया चली गई। Sunlight ultimate source of energy है।
लाइट का इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा है ऑटोट्रॉफ्स पे, क्योंकि ऑटोट्रॉफ्स पे ही तो हम डिपेंडेंट है ना। ऑटोट्रॉफ्स अगर इस दुनिया से चले गए तो हमारा भी तो खात्मा हो जाएगा ना इस दुनिया से। बहुत सारे स्पीसीज, स्मॉल प्लांट्स की बात करें, जैसे हर्ब्स और श्रब्स की बात करें, जो जंगलों में ग्रो हो रहे होते हैं, उनको लाइट बहुत ज्यादा नहीं मिल पाता क्योंकि बहुत ही लोअर लेवल पे वो ग्रो कर रहे होते हैं। लो लाइट कंडीशन है, जो लो लाइट कंडीशन में रहे उसे सियोफाइट्स कहते हैं, because they are constantly overshadowed by tall and tall canopy trees. बहुत सारे पेड़ ऐसे होते हैं ना जो घना होता है ऊपर से, तो जो नीचे हैं हर्ब्स श्रब्स उनको लाइट कैसे मिल पाएगी। बहुत सारे प्लांट्स जो हैं वो सनलाइट पे डिपेंडेंट होते हैं फोटो पीरियडिक रिक्वायरमेंट के लिए, फ्लावरिंग के लिए। अगर फूल खिलना है तो लाइट तो आना चाहिए। फोटो पीरियडिज्म में पढ़ते हैं हम, short day plant, long day plant, day neutral plant. बहुत सारे एनिमल्स हैं, लाइट उनके लिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो भी दिन भर की बात अगर करें तो लाइट से ही काम चलाते हैं वो। सीजनल वेरिएशन उनके लिए लाइट ही होता है। लाइट की इंटेंसिटी, लाइट का ड्यूरेशन, ये उन्हें बताता है कि उन्हें फॉरेजिंग, चारा खाने कब जाना है, खाना खाने कब जाना है, रिप्रोडक्शन कब करना है और माइग्रेशन उन्हें कब करना है। लाइट से ही तो पता चलता है ना। उनके पास कैलेंडर तो है नहीं कि वो देखेंगे कि नवंबर दिसंबर आ चुका है, मीन्स ठंड आ चुकी है। उनके पास लाइट ही एक जरिया होता है। आगे लाइट की अवेलेबिलिटी लैंड पर अगर बात करें तो जितनी ज्यादा लाइट उतना ज्यादा टेम्परेचर, तो सारा चीज सन से ही यहां पे आ रहा है। अगर बहुत डेप्थ की बात करें, 500 मीटर नीचे की बात अगर करें, उससे भी ज्यादा अंदर का एनवायरनमेंट तो पूरा डार्क है, वहां तो मिल भी नहीं पाती, सन की एनर्जी मिल नहीं पाती। तो what then is their source of energy? वहां बहुत सारे केमिकल्स होते हैं, तो केमिकल्स को ऑक्सीडाइज करते हैं और वहां से एटीपी का प्रोडक्शन होता है, तो एनर्जी ले लेते हैं कीमोऑटोट्रॉफ्स वगैरह। A spectral quality of solar radiation is also important for life, जो वहां पे स्पेक्ट्रल क्वालिटी आती है सोलर रेडिएशन की। यूवी कंपोनेंट की बात करें तो बहुत सारे यूवीबी स्पेक्ट्रम जो होते हैं हार्मफुल होते हैं। दो तरह की रेज आती हैं, एक विजिबल आती हैं और एक जो विबग्योर में इस्तेमाल हो जाती हैं, और एक आती हैं बहुत ही हार्मफुल, जैसे यूवीबी, यूवीए, ये सब चीजें। तो ओवरऑल कलर कंपोनेंट की बात करते हैं तो सारे फोटोसिंथेसिस के लिए यूजफुल नहीं होते और सारे जो है ओशंस में नहीं जाते। तो मुझे ये बात बताओ कि डीपेस्ट वाटर में रेड ग्रीन ब्राउन में कौन रहेंगे? जैसे मैंने एक तालाब बनाया, इस तालाब में सबसे ऊपर ग्रीन एल्गी, फिर ब्राउन एल्गी, फिर रेड एल्गी, तो सबसे नीचे में कौन है? रेड एल्गी ही सबसे नीचे में होते हैं। ये क्रोमैटिक एडेप्टेशन के कारण ही ये चीज नीचे ऊपर की कहानी यहां पे है।
अगली कहानी है सॉइल के बारे में। सॉइल आखिर है क्या? मिट्टी। मिट्टी की नेचर, मिट्टी की प्रॉपर्टी अलग अलग प्लेसेस पे अलग अलग मिलेगी। जैसे तुम्हारे यहाँ का मिट्टी अलग है तो मेरे यहाँ का मिट्टी अलग है। डिपेंड किस पे करती है? पहला पॉइंट क्लाइमेट पे, वहां का मौसम कैसा रहता है। दूसरी चीज वेदरिंग पे डिपेंड करेगी, चट्टान आखिर टूट कैसे रहे हैं, क्योंकि उसी से मिट्टी बनती है। सॉइल आखिर ट्रांसपोर्टेड है या सॉइल सेडिमेंट्री है। अगर कोई बाढ़ की पानी से मिट्टी आई है तुम्हारे साइड तो वो हो जाएगी ट्रांसपोर्टेड। अगर कोई वेदरिंग प्रोसेस से वही बनी है मिट्टी, वो होती है सेडिमेंट्री। सॉइल का डेवलपमेंट कैसे आकर हुआ है, ये सब चीजें बहुत मायने रखती हैं। बहुत सारे सॉइल के कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, जैसे सॉइल का कंपोजिशन कैसा है, सॉइल में ऑर्गेनिक मिनरल्स कितने हैं, सॉइल में इनऑर्गेनिक मिनरल्स कितने हैं, सॉइल की साइज कितनी है, ये सब भी चीजें मायने रखता है। इसके अलावे बहुत इंपॉर्टेंट चीज परकोलेशन और वाटर होल्डिंग कैपेसिटी क्या है। परकोलेशन कहने का मतलब अगर सॉइल पार्टिकल कुछ इस तरह से हैं तो जो पानी है वो कैसे परकोलेट करता है, ये ऐसे ऐसे अगर पानी आ रहा है तो इसी को परकोलेशन बोलते हैं। और कितना वाटर होल्डिंग कैपेसिटी किसी भी सॉइल का है, तो ये सब चीजें डिटरमाइन करती हैं कि सॉइल कैसा है। इसके अलावे बहुत सारे पैरामीटर्स हैं, जैसे पीएच 5.5 से 6.5 तक अगर पीएच हो तो अच्छा वो मिट्टी होता है। उसके अलावे मिनरल्स कंपोजिशन बहुत मायने रखते हैं। टोपोग्राफी, इसका मतलब होता है फिजिकल स्ट्रक्चर ऑफ अर्थ। जैसे पहाड़ों की मिट्टी अलग होगी, प्लेन एरियाज की मिट्टी अलग होगी, तो बहुत हद तक इसी से वहां पे वेजिटेशन डिपेंड करेगा। याद रखना, किसी जगह का प्लांट कैसा है वो वहां के एबायोटिक एनवायरनमेंट पे डिपेंड करेगा, मीन्स वो वहां की मिट्टी पे डिपेंड करेगा, वो वहां की टेम्परेचर पे डिपेंड करेगा, वो वहां की पानी पे डिपेंड करेगा। किसी जगह की वेजिटेशन मीन्स प्लांट कैसे हैं और किसी जगह के प्लांट कैसे हैं, तभी वहां पे उस तरह के एनिमल्स वहां पे आते हैं। तो आगे एनिमल्स उसी तरह के आएंगे जो सपोर्ट किए जाएंगे। सिमिलरली ऐसी ही अगर एक्वेटिक एनवायरनमेंट की बात करें तो जो सेडिमेंट, जो नीचे सबसे बॉटम में जो होती हैं चीजें, वही डिटरमाइन करती हैं किस टाइप के बेंथिक एनिमल्स वहां पे आएंगे। बेंथिक एनिमल्स का मतलब जो ऑर्गेनिज्म सबसे बॉटम पे रह रहे हैं, जैसे मोलस्का का मेंबर जनरली बॉटम पे ही होता है, तो उस बेसिस पे वहां ऑर्गेनिज्म थ्राइव करेंगे, मीन सर्वाइव करेंगे। अगला टॉपिक है responses to abiotic factors. Response कैसे करते हैं लोग एबायोटिक फैक्टर्स के लिए, वो बातें यहां पे हैं। बहुत सारे एबायोटिक फैक्टर्स को हम देख चुके। अब बात आती है कि मानकर चलो कि कहीं स्ट्रेसफुल कंडीशन है, कहीं का टेम्परेचर ज्यादा बढ़ जाए तो ऑर्गेनिज्म फिर क्या करे, इनके पास क्या रिस्पॉन्स करने का होता है पावर, कैसे ये एबायोटिक फैक्टर्स को रिस्पॉन्ड करते हैं, तो ये चीजें हम लोग यहाँ पे देखेंगे। सबसे पहले हमें यहाँ पे समझना होगा कि कोई भी ऑर्गेनिज्म कैसे अपने एनवायरनमेंट को टॉलरेट कर पाता है। तरीके बहुत हो सकते हैं, अंदर में बायोकेमिकल रिएक्शन चल रहे हैं, फिजियोलॉजिकल रिएक्शन चल रहे हैं, इंटरनल बॉडी टेम्परेचर को कांस्टेंट रखना है, तरीके बहुत सारे हो सकते हैं। तो ओवरऑल फिटनेस अगर किसी का ज्यादा, मीन्स डार्विन के सेंस में अगर कहा जाए तो जो सबसे फिट होगा वही सरवाइव करेगा, जिसकी एफिशिएंसी सबसे अच्छी होगी वही सरवाइव करेगा। तो ओवरऑल ये बात होती है। जैसे कोई भी ऑर्गेनिज्म अगर सरवाइव कर रहा है तो उसको दो चीजों का ख्याल रखना होता है। एक तो ओस्मो रेगुलेशन, ओस्मो रेगुलेशन किस चीज का, तो टेम्परेचर का और बॉडी फ्लूइड का। तो यहां पर वही बात की गई है, इसी चीज को हम क्या बोलते हैं, होम्योस्टैसिस। बाहर का एनवायरनमेंट कैसा भी रहे, अंदर का एनवायरनमेंट कांस्टेंट रखना है, इसी चीज को होम्योस्टैसिस कहते हैं। तो ओवरऑल ये बात है, कुछ कहानियों से बताया गया है कि अगर कोई इंसान है 25 डिग्री सेल्सियस पर अपना बेहतरीन काम करता है तो वो दो तरीके हैं, चाहे तो नेचर उसको बदल दे, नेचर स्वेटिंग करवाए, पसीने निकाले, उस पर वो काम कर सकता है अच्छे से, और एक अगर वो एसी चला ले तो उस पर काम वो अच्छे से कर सकता है। लेकिन मैक्सिमम वो अपना कब दे पाएगा, जब वो 25 डिग्री सेल्सियस पे काम करेगा। तो चाहे तो नेचर से स्वेटिंग हो रही है बॉडी से, और नहीं तो वो एसी यूज करे। यहां पे ये चीज इंपॉर्टेंट है, हमारा ऑर्गेनिज्म कैसे रिस्पॉन्स करता है। यहां पे इंटरनल लेवल है, यहां पे एक्सटर्नल लेवल है, इंटरनल और यहां पे एक्सटर्नल। देखना यह है बाहर का टेम्परेचर और ये हमारे बॉडी का टेम्परेचर। बाहर का टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है, बॉडी का टेम्परेचर भी कांस्टेंट है, इसको बोलते हैं रेगुलेटर्स। बाहर का टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है, अंदर का टेम्परेचर भी बढ़ता जा रहा है, लेकिन हद तक आकर क्या हो जा रहा है, कांस्टेंट। तो नाम क्या रखा गया, पार्शियल रेगुलेटर। बाहर का टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है, अंदर का टेम्परेचर भी बढ़ता जा रहा है, ऐसे को बोलते हैं क्या, कन्फर्मर्स। इस दुनिया में पार्शियल कन्फर्मर्स नाम की कोई चीज एग्जिस्ट नहीं करती। तो ओवरऑल यहां पे बात है, तरीके आर्टिफिशियल भी हो सकते हैं, तरीके फिजियोलॉजिकल भी हो सकते हैं। अगर किसी ने स्वेटिंग किया, पसीने निकले, तो वो फिजियोलॉजिकल तरीका है। अगर किसी ने वहां पे आर्टिफिशियल तरीके की बात अगर करें वहां पे, तो एसी उसने यूज कर लिया। तो how do other living organisms cope up with situation, सबके तरीके अलग-अलग यहां पे होते हैं। सबसे पहली बात यहां पे रेगुलेटर्स, मीन्स जो अपने बॉडी टेम्परेचर को रेगुलेट कर पाएंगे, मीन्स ओस्मो रेगुलेशन की प्रॉपर्टी भी जिसमें होगी, इसको बोलते हैं क्या, रेगुलेटर्स। बहुत कम ही ऑर्गेनिज्म है जो होम्योस्टैसिस को मेंटेन कर पाते हैं, तरीके उनके पास फिजियोलॉजिकल होते हैं और कभी-कभी बिहेवियरल तरीकों से वो अपने होम्योस्टैसिस को मेंटेन कर पाते हैं, अपने बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन कर पाते हैं और अपने osmotic concentration, means body fluid का क्या है, सॉल्ट का कंसंट्रेशन, उसको वो मेंटेन कर पाते हैं। इस दुनिया में सारे के सारे बर्ड्स, सारे के सारे मैमल्स और, और, और कुछ लोअर वर्टेब्रेट और कुछ लोअर इनवर्टेब्रेट स्पीसीज की बात करें तो वो थर्मोरेगुलेशन और ओस्मोरेगुलेशन कर पाते हैं, मीन्स वो रेगुलेटर्स के कैटेगरी में आते हैं। ये बात मन से निकाल देना कि सिर्फ और सिर्फ बर्ड्स और मैमल्स ही आते हैं रेगुलेटर्स में, इनके साथ साथ लोअर वर्टेब्रेट्स भी आते हैं और इनवर्टेब्रेट स्पीसीज भी आते हैं। इवोल्यूशन इस बात की गवाह है कि जो मैमल्स का सक्सेस का कारण है वो उनकी कांस्टेंट बॉडी टेम्परेचर का ही कारण है। चाहे रेगिस्तान की चिलचिलाती गर्मी में बात करें या अंटार्कटिका की कड़ाके की ठंड की बात करें, वहां ऑर्गेनिज्म का सर्वाइवल पॉसिबल क्यों हुआ? रेगुलेशन प्रॉपर्टी के चलते। मैकेनिज्म जो मैमल्स इस्तेमाल करते हैं अपने बॉडी टेम्परेचर को रेगुलेट करने के लिए, जो ह्यूमन इस्तेमाल करते हैं, वो तरीके देखेंगे। 37 डिग्री सेल्सियस वो कैसे मेंटेन कर कर रखते हैं। गर्मी के मौसम की बात करें, जब बाहर का टेम्परेचर ज्यादा होता है हमारी बॉडी टेम्परेचर से, तो हम स्वेटिंग करना स्टार्ट करते हैं, हम पसीने निकालना स्टार्ट करते हैं। अब जो इससे क्या होता है, हमारी बॉडी कूल हो जाती है। जैसा कि डेजर्ट कूलर जो काम करता है वैसा ही हमारे बॉडी भी कूल हो जाती है। ओके, तो बॉडी टेम्परेचर हमारा डाउन हो जाता है। इसके बाद अगर ठंड का मौसम है जहां की टेम्परेचर बाहर की बहुत कम होती है बॉडी टेम्परेचर से, हम शिवरिंग स्टार्ट करते हैं। शिवरिंग एक टाइप की एक्सरसाइज है जिसके कारण हीट हमारे बॉडी में बढ़ता जाता है। नेक्स्ट, प्लांट्स की अगर बात करें तो प्लांट्स के पास ये सब कोई मैकेनिज्म नहीं होते, इसलिए प्लांट्स रेगुलेटर्स की कैटेगरी में नहीं आते। इसके बाद है चीज कन्फर्मर्स। कन्फर्मर्स की बात करें जो अपने बॉडी टेम्परेचर को रेगुलेट ना कर पाए, बाहर का टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है, अंदर का भी टेम्परेचर लगातार अगर बढ़ता जाए तो बोलते हैं क्या वो कन्फर्मर्स हैं। दुनिया के 99% जो ऑर्गेनिज्म है इसमें एनिमल्स और प्लांट्स दोनों आ गए। 100% प्लांट्स नहीं बोलते क्योंकि एक आर्टेमिसिया ट्राइडेंटेटा है वो कन्फर्मर्स की कैटेगरी में नहीं आता। सिंपल से एग्जांपल याद रखेंगे। तो ओवरऑल 99% एनिमल्स और प्लांट्स की बात करें तो वो कांस्टेंट इंटरनल एनवायरनमेंट को मेंटेन नहीं कर पाते, उनका बॉडी टेम्परेचर लगातार बदलता रहता है उनके एक्सटर्नल टेम्परेचर के साथ। एक्वेटिक एनिमल्स की बात करें तो ऑस्मोटिक कंसंट्रेशन उनके बॉडी फ्लूइड का लगातार चेंज होता रहता है अगल बगल के एनवायरनमेंट के साथ। एनिमल्स और प्लांट्स की बात करें वो सिंपली कन्फर्मर्स ही होते हैं और एनिमल्स और प्लांट्स में बर्ड्स और मैमल्स नहीं आएंगे, याद रखना। Considering the benefits of a constant internal environment to the organism, we must ask why these conformers had not evolved to become regulators. तुम्हें लगता होगा ना कि कन्फर्मर्स भी रेगुलेट कर पाते, कन्फर्मर्स भी इस दुनिया में सर्वाइव कर पाते, चाहे जैसलमेर में, चाहे शिमला में, चाहे अंटार्कटिका में, चाहे सहारा में, क्यों नहीं सर्वाइव कर पाते हैं?
क्या इतना आसान है सर्वाइव कर पाना? सर्वाइव करने के लिए एनर्जी इस्तेमाल होती है, बहुत ही ज्यादा एक्सपेंसिव प्रोसेस है। हम शिवरिंग करना स्टार्ट करते हैं, इसमें भी तो लग रहा है ना एटीपी। हम स्वेटिंग करते हैं, इसमें भी तो लग रहा है ना एटीपी। बस वही बात है यहाँ पे। ह्यूमन की बात करें तो ह्यूमन में अगर एयर कंडीशनर का जो एग्जांपल लिया था हमने, एसी का एग्जांपल लिया था, एसी से कोई पर्सन 25 डिग्री सेल्सियस को मेंटेन कर पा रहा है, दुनिया में हर एक इंसान एसी नहीं लगा सकता। How many people can really afford an air conditioner? Many simply sweat it out. ज्यादातर लोग यही करते हैं, हम में से स्वेटिंग ही हम लोग करते हैं, और इसके अलावा हमारा परफॉर्मेंस एक अच्छा होता है गर्मी के मौसम में। कहते हैं बात, थर्मोरेगुलेशन सब नहीं कर पाते, बॉडी टेम्परेचर को रेगुलेट सब नहीं कर पाते। थर्मोरेगुलेशन क्योंकि एक बहुत ही महँगा प्रोसेस है। This is particularly true for small animals like shrews and hummingbirds. कैसे खर्च करेंगे इतने ये एटीपी बॉडी के? हीट लॉस और हीट गेन किसी भी सरफेस एरिया पे ही डिपेंड करता है। मानकर चलो किसी का सरफेस एरिया ज्यादा है तो हीट लॉस ज्यादा होगा, किसी का सरफेस एरिया कम है तो हीट लॉस कम होगा। जैसे जो रेगिस्तान में रह रहे हैं, रेगिस्तान के ज्यादातर कैमल्स को अगर छोड़ दें, रेगिस्तान के ज्यादातर ऑर्गेनिज्म का बॉडी सरफेस एरिया ज्यादा होता है। बॉडी सरफेस एरिया ज्यादा तो हीट भी वहाँ से ज्यादा ही रिलीज होगा। हीट ज्यादा रिलीज होना रेगिस्तान में अच्छा है, तभी तो ऑर्गेनिज्म सर्वाइव कर पाएँगे ना। लेकिन अंटार्कटिका जहाँ ठंड बहुत ज्यादा पड़ती है, वहाँ ज्यादा बॉडी से हीट रिलीज ना हो, नहीं तो ऑर्गेनिज्म मारा जाएगा वहाँ पे। इसलिए वहाँ का सरफेस एरिया कम, सरफेस एरिया कम तो ज्यादातर चीजें रिलीज नहीं होती हैं। तुम देखा होगा तुमने भालू वगैरह जो पोलर बियर होते हैं, छोटी छोटी आँखें, छोटे छोटे हैंड, छोटे छोटे पैर, इसलिए तो ओवरऑल यहाँ पे भी वही बात है, जो छोटे एनिमल्स हैं उनके पास ज्यादा सरफेस एरिया है, और बात करेंगे तो ज्यादा बॉडी हीट को वो लूज कर सकते हैं, और बाहर अगर ठंड है तो उसके कंपैरिजन में वहाँ पर ज्यादा से ज्यादा वहाँ पे बात करेंगे कि जो अभी हमने बात किया था ठंडे जगहों के बारे में। इसी के कारण छोटे एनिमल्स के पास पोलर रीजन्स में वो मिलते हैं। During the course of evolution जो कॉस्ट और बेनिफिट है कांस्टेंट इंटरनल एनवायरनमेंट को मेंटेन करने का, तो बहुत ही बेनिफिट्स हम देख रहे हैं। कुछ स्पेसीज हैं जो रेगुलेट कर पाते हैं but only over a limited range of environment, तो उनको क्या बोला जाता है? Simply beyond which they simply conform, तो उसको बोला जाता है पार्शियल रेगुलेटर्स। अब मानकर चलो बाहर का माहौल बड़ा खराब है, एक्सटर्नल एनवायरनमेंट बड़ा ही खराब है, तो चाहे तो लोकलाइज्ड हो जाओ, है ना, और लोकलाइज्ड और remain only for a short duration. तो ऑर्गेनिज्म के पास दो ही चॉइस है, पहला चॉइस है चाहे तो माइग्रेट कर जाओ, दूसरा चॉइस है चाहे तो सस्पेंड कर जाओ।
माइग्रेशन में क्या होता है? माइग्रेशन में ऑर्गेनिज्म एक जगह से स्ट्रेसफुल हैबिटेट से जाकर एक बहुत ही अच्छे जगह पे जाकर वहां पे सर्वाइव करता है जब तक ये स्ट्रेसफुल पीरियड खत्म ना हो जाए। ह्यूमन के केस में अगर किसी पर्सन को दिल्ली में बहुत गर्मी लगती है तो वो शिमला चला जाएगा गर्मी के मौसम में। बहुत सारे एनिमल्स, खासकर बर्ड्स की बात करें तो विंटर सीजन में बहुत ही लॉन्ग डिस्टेंस माइग्रेशन करते हैं और आते हैं हमारे भारत में। भारत में राजस्थान के भरतपुर में केवलादेव नेशनल पार्क है, वहां आते हैं ये, और साइबेरिया से उड़ते हुए आते हैं और साइबेरिया या बहुत सारे जो कोल्ड रीजन्स हैं वहां से आते हैं। ये था यहाँ पे माइग्रेशन। अगली चीज है यहाँ पे सस्पेंड कर जाओ। क्या होता है, बहुत सारे बैक्टीरिया, फंजाई, लोअर प्लांट्स, ये तो जगह छोड़कर कहीं जा नहीं सकते। तो बात क्या होगी यहाँ पे, बैक्टीरिया, फंजाई और लोअर प्लांट्स के बारे में, ये थिक वॉल्ड स्पोर का फॉर्मेशन करते हैं, अपने चारों तरफ वॉल का फॉर्मेशन स्टार्ट करेंगे। इसके चलते होता क्या है कि टेम्परेचर का असर इन पे नहीं पड़ेगा, तो अनफेवरेबल कंडीशन में भी सर्वाइव कर पाते हैं, और जब माहौल अच्छा हो जाएगा तो आगे जर्मिनेट कर जाएंगे ये। हायर प्लांट्स की बात करें, सीड की बात करें और कुछ वेजिटेटिव रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर की बात करें, जैसे प्रोपेग्यूल्स जिसे बोलते हैं, तो वो भी ऐसे ही करते हैं। जैसे सीड को तुम जानते होगे वो डॉर्मेंसी में चला जाता है और जब फेवरेबल कंडीशन आएगा तो वो सर्वाइव करेगा आराम से, ठीक है। नए नए प्लांट्स तभी आएंगे जब फेवरेबल मॉइस्चर, फेवरेबल टेम्परेचर वगैरह आएगा। तो अपने मेटाबॉलिक एक्टिविटी को क्या कर देते हैं, ये कम कर देते हैं, स्लो कर देते हैं, और इसी को स्टेट ऑफ डॉर्मेंसी बोला जाता है। कुछ एनिमल्स हैं वहां पे ऑर्गेनिज्म माइग्रेट नहीं कर पाते, तो कैसे करें भाई, तो एस्केप कर जाते हैं कुछ जगह के लिए, अंडर कुछ टाइम के लिए अंडरग्राउंड हो जाते हैं। इसमें सबसे बेहतरीन केस जो है वो बियर का केस है। वो हाइबरनेशन करता है विंटर के मौसम में, वो टाइम को एस्केप कर दिया कि भाई ठंड में हम रहेंगे, अंदर ही गुफा में रहेंगे। उसके बाद कुछ स्नेल्स और कुछ मछलियां ये चली जाती हैं एस्टिवेशन में, ये समर स्लीप होता है ताकि उन्हें गर्मी ज्यादा लगता है और गर्मी से डेसिकेशन, कहीं वो मर ना जाए, कहीं वो सूख ना जाए। अनफेवरेबल कंडीशन में जू प्लैंक्टन्स, जानते हो ना जू प्लैंक्टन जो तालाबों में, झीलों में रहता है, अब वो क्या करते हैं, डायापॉज में चले जाते हैं। इनमें एक अलग चीज है डायापॉज। ये क्या है, सस्पेंडेड डेवलपमेंट का एक फेज है जिसमें ऑर्गेनिज्म अंदर में चला गया, आराम से पॉज में है, और फिर जब आएगी फेवरेबल कंडीशन तो रिज्यूम कर जाएगा। तो ये ओवरऑल बातें यहाँ पे जो थी वो बातें यहाँ पे सस्पेंशन से रिलेटेड थी। अब यहां पर बात क्या है, एडेप्टेशंस, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक और ये आखिरी टॉपिक है आज के लेक्चर का।
जब बहुत सारे ऑल्टरनेटिव्स की बात कर रहे हैं तो एनवायरनमेंट में रहते हुए कहीं ना जाना, ना सस्पेंड होना, ना कहीं माइग्रेट करना, वहीं पर रहते हुए हम कैसे अडेप्ट कर सकते हैं, अब उसकी बात चलेगी। We have seen that some are able to respond through certain physiological adjustment. जैसे हम लोग बात करेंगे यहाँ पे किसके बारे में, एडेप्टेशंस के बारे में। अलग-अलग ऑर्गेनिज्म जो होते हैं उनमें एडेप्टेशन के तरीके अलग हैं। कई ऑर्गेनिज्म देखेंगे हम अभी जिसमें मॉर्फोलॉजिकल एडेप्टेशंस होता है, बाहर में उसने अपने बॉडी को चेंज कर लिया कुछ ऐसा। इसके बाद फिजियोलॉजिकल, बॉडी के अंदर की फिजियोलॉजी चेंज कर ली, बिहेवियर चेंज कर लिया, जिसके कारण वहां वो सर्वाइव कर पा रहा है। इसी चीज को बोलते हैं एक्लेमेटाइजेशन। बाहर के बदलते हुए एनवायरनमेंट के साथ अंदर चीजें कांस्टेंट रखना, और वो तरीके मॉर्फोलॉजिकल, फिजियोलॉजिकल और बिहेवियरल हो सकते हैं। क्लियर है यहां तक? और वहां सर्वाइव करना और वहां रिप्रोड्यूस करना अपने हैबिटेट में। और जेनेटिकली फिक्स्ड होता है कि अगर हम वैसे कर पाते हैं तो हमारी अगली जनरेशन भी वैसे कर पाएगी। आगे मानकर चलो कि कहीं पानी है ही नहीं, एक्सटर्नल सोर्स में पानी है ही नहीं। कंगारू रैट जो कि नॉर्थ अमेरिकन डेजर्ट में होता है, तो सारा का सारा पानी कैसे ले पाता है? ये सीड खाता है, सीड में जो फैट है उसका ऑक्सीडेशन होता है और उसके ही चलते पानी का यूज कर पाता है। इसका यूरिन कॉन्सेंट्रेटेड है, अगर इसका यूरिन कॉन्सेंट्रेटेड नहीं होगा तो पानी ज्यादा से ज्यादा लॉस होगा, ज्यादा से ज्यादा लॉस होगा तो ऑर्गेनिज्म तो मारा जाएगा। अब इसका पानी बहुत कम काम में चल जाता है, पानी से साफ हो जाता है इसके एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स। बहुत सारे डेजर्ट प्लांट्स की बात करें तो उनमें थिक क्यूटिकल होता है। पत्तों की बाहर की जो सरफेस प्लांट में जो होती है उसे हम क्यूटिकल कहते हैं, एपिडर्मिस वाली। तो इनकी क्यूटिकल थिक होती है और स्टोमेटा जो होती है ना बहुत ही अंदर धसी होती है, संकन स्टोमेटा, मींस स्टोमेटा सरफेस पे नहीं मिलेगी। इसके चलते फायदा क्या हो पाता है, ट्रांसपिरेशन कम से कम होगा, वाटर लॉस कम से कम होगा। तो ये चीज होता है इनमें। They also have a special photosynthetic pathway जिसे कैम कहते हैं, क्रैसुलेशियन एसिड मेटाबॉलिज्म बोलते हैं इसको, कैम प्लांट्स जैसे कुछ एग्जांपल अपुंशिया, ये सब की बात। स्टोमेटा जो है इनकी बंद रहती है दिन में, क्योंकि दिन में अगर स्टोमेटा खुल गई डेजर्ट वाले में तो सोचो क्या होगा, ज्यादा से ज्यादा पानी का लॉस हो जाएगा जिससे ऑर्गेनिज्म मारे जाएंगे प्लांट्स। शम डेजर्ट प्लांट्स की बात करें, ओपोंशिया की बात, इनके पास पत्ते नहीं होते, पत्ते इनके रिड्यूस हो चुके हैं, स्पाइंस में रिड्यूस हो चुके हैं, सरफेस एरिया यहाँ पे यहाँ पे कम गया तो वहां पे लॉस कम से कम होगा। तो and the photosynthetic function is taken over by the, और फोटोसिंथेसिस तो लीफ से हो नहीं रहा है क्योंकि लीफ तो स्पाइन में कन्वर्ट हो गए, तो फोटोसिंथेसिस यहाँ पे स्टेम से हो रहा है, फ्लैटेंड स्टेम अपोंशिया।
नेक्स्ट, मैमल्स, जो कोल्डर क्लाइमेट के मैमल्स हैं ना, उनके पास छोटी-छोटी सारी चीजें होती हैं। थोड़ी देर पहले मैंने बताया, ईयर छोटे-छोटे, लिम्स छोटे-छोटे, ताकि हीट लॉस भी कम से कम होगा। इसको क्या बोलते हैं? एलन्स रूल बोला जाता है इसे। पोलर, पोलर एरियाज में जो रह रहे हैं वो एक्वेटिक मैमल्स रह रहे हैं, जैसे सील। सील वहां इतने ठंडे इलाके में रहती है जहां बॉडी टेम्परेचर तो जीरो में चला जाता है, जीरो माइनस में चला जाता है। उनके पास ब्लबर होता है, स्किन के नीचे एक लेयर लगी है जिसको बोलते हैं ब्लबर। वो ब्लबर एक फैट की लेयर होती है जिससे वो एज अ इंसुलेटर काम करता है, ठंड उसे नहीं लगती, बॉडी का हीट जो है वो रिड्यूस हो जाता है। क्योंकि अगर ब्लबर नहीं होता तो हीट लॉस बाहर होता, तो इसी के चलते ऑर्गेनिज्म सर्वाइव कर पाते हैं। कुछ ऑर्गेनिज्म ऐसे हैं जिन्होंने फिजियोलॉजिकल एडेप्टेशन ही कर लिया है, जो उन्हें स्ट्रेसफुल सिचुएशन से जल्दी ही क्विकली, अ, एस्केप करने में मदद करता है। जैसे एग्जाम्पल अपनी बात करें, मानकर चलो कि कहीं हम हाई अल्टीट्यूड के जगह पे गए, प्लेन से ऊपर जाते हैं तो अल्टीट्यूड बोला करते हैं, 3500 मीटर हम ऊपर गए, उससे भी ज्यादा मनाली के पास एक जगह है रोहतांग पास, हम वही गए हैं। एक्सपीरियंस वहां पे करते हैं हम ऑल्टीट्यूड सिकनेस का। क्या होता है ऑल्टीट्यूड सिकनेस? इसमें सिम्टम्स की बात करें, वॉमिटिंग की इच्छा होती है, नॉजिया, फटीग, बॉडी में थकावट लगती है, हार्ट पाल्पिटेशंस, दिल की धड़कनें बढ़ती जाती है। ये क्यों हो रहा है? ताकि एटमॉस्फेरिक प्रेशर वहां पे कम है, क्योंकि ऊपर जाएंगे तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम हो जाएगा, एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम, ऑक्सीजन डेंसिटी भी कम रहा होगा हाई अल्टीट्यूड पे, तो बॉडी को एनफ ऑक्सीजन नहीं मिल पाता है ऊपर में, तो बॉडी क्या करे? तो बॉडी ने एक्लेमेटाइजेशन स्टार्ट कर लिया, बॉडी ने अपने इंटरनल बॉडी में कुछ चेंजेस स्टार्ट कर दिए, फिजियोलॉजिकल चेंजेस स्टार्ट कर दिए और हम ऑल्टीट्यूड सिकनेस को स्टॉप कर दिए। How did your body solve this problem? Body ने क्या किया? बॉडी में कम हो गई थी ऑक्सीजन कैपेबिलिटी, इसलिए बॉडी ने आरबीसी के नंबर बढ़ा दिए। अब फिर इसके बाद जो बाइंडिंग एफिनिटी हेमोग्लोबिन के साथ होती है वो डिक्रीज हो गई, इंपॉर्टेंट। अब सांसें तेज से बढ़ने लगी हैं, तो ये कारण हुआ है ऑल्टीट्यूड सिकनेस पर हम जीत पाए हैं। बहुत सारे ट्राइबल एरियाज में अगर बात करें वो हिमालयाज पे ही रहते हैं। बहुत सारे पहाड़ी लोग जो हिमालय पे रहते हैं उनमें हायर आरबीसी ही होगा नॉर्मल एरियाज के अकॉर्डिंग कंपैरिजन में। ज्यादातर जो एनिमल्स होते हैं वो मेटाबॉलिक रिएक्शंस और भी फिजियोलॉजिकल फंक्शन वगैरह जो होता है तो नॉर्मल एक नैरो रेंज ऑफ टेम्परेचर को टॉलरेट कर पाते हैं, 37 डिग्री सेल्सियस को टॉलरेट कर पाते हैं। लेकिन कुछ माइक्रोब्स ऐसे हैं जो आर्की बैक्टीरिया जो हॉट स्प्रिंग्स में रह पाते हैं, डीप सी हाइड्रोथर्मल वेंट, समंदर के नीचे झरना चल रहा होता है गर्म, तो उसमें भी वो सर्वाइव कर पाते हैं जहां का टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस से भी ज्यादा होता है। तो उनका सेल वॉल, उनका सेल मेम्ब्रेन, ये सब ब्रांच लिपिड चेन का बना हुआ होता है, इसलिए वो वहां पर सर्वाइव कर पाते हैं।
बहुत सारी मछलियां हैं जो अंटार्कटिक के वाटर में रह रही हैं, जहां टेम्परेचर लगभग जीरो के नीचे ही होता है। कैसे वो वहां पे कर पा रही हैं? बॉडी फ्लूइड्स उनका जमता क्यों नहीं है? क्योंकि उनके बॉडी में एंटी ग्लिसरील एंटी ग्लिसरॉल प्रोटीन वहां पे मौजूद है, एंटी फ्रीजिंग प्रोटीन मौजूद है वहां पे, ग्लिसरॉल वगैरह, तो इसके चलते वहां पे हो रहा है। बहुत सारे मेराइन इन्वर्टिब्रेट्स की बात करते हैं, बहुत सारे मछलियों की बात करते हैं, जब समंदर की गहराइयों में रह रहे हैं जहां प्रेशर इतना ज्यादा होता है, हंड्रेड टाइम्स ज्यादा है नॉर्मल एटमॉस्फेरिक प्रेशर के, तो वो कैसे रह पाते हैं इतने हाई प्रेशर में, और जहां पे रह पाना बहुत ही मुश्किल है। तो इनके जो बोन्स होते हैं ना, इनके बोन्स को बोला जाता है, इनके बोन्स फ्लेबी बोन्स होते हैं, मीन्स इनकी हड्डियां फ्लेक्सिबल होती हैं। ये है, इनके पास स्विम ब्लैडर होता नहीं है, ये भी इनमें फायदा करता है। और इनमें एक स्पेशल तरह का एंजाइम होता है जिसको बोलते हैं लैक्टेट डिहाइड्रोजिनेज, लैक्टेट डिहाइड्रोजिनेज बोलते हैं। इसके कारण ही ये ऑर्गेनिज्म इतने क्रशिंग प्रेशर पे भी सरवाइव कर पाते हैं। इसके बाद कुछ ऑर्गेनिज्म ऐसे हैं जिन्होंने बिहेवियरल रिस्पॉन्स को किया है फॉलो, कोप अप करने के लिए एनवायरनमेंट से। जैसे एग्जांपल किसकी, डेजर्ट लिजार्ड्स की। जो लिजार्ड्स डेजर्ट में रह रहे हैं उन्होंने अपनी बिहेवियरल रिस्पॉन्स दिखाया, उनके पास फिजियोलॉजी कुछ है नहीं। तो वैसे मैमल्स जो है ना, और कुछ मैमल्स की बात जो मैमल्स करते हैं फिजियोलॉजिकल चेंजेस, वैसा ये नहीं करती, ये बिहेवियरल रिस्पॉन्स यहाँ पे करती है। जब इनके बाहर का टेम्परेचर ज्यादा हो जाता है तो ये चली जाती हैं अंदर, और जब टेम्परेचर इनके बॉडी का कम हो जाता है तो ये सन बास्क करने लगती हैं, एब्जॉर्ब करती हैं हीट को। जब बॉडी टेम्परेचर ड्रॉप करता है, देखो सिंपल सा मैकेनिज्म है ना, ये डेजर्ट लिजार्ड क्या करती हैं, ये अपने घर में अंदर में रहेंगी, है ना, छेद बनाकर मिट्टी के अंदर रहती हैं ये। अगर मानकर चलो इनका बॉडी टेम्परेचर अंदर में लो हो रहा है तो चली आएंगी बाहर ये, जब धूप निकलेगा तो बाहर चली आएंगी, धूप सेकेंगी, जब बॉडी टेम्परेचर ज्यादा हो गया तो चली जाएंगी अंदर, जब अंदर में बॉडी टेम्परेचर कम हुआ तो फिर आ जाएंगी ये बाहर। तो ऐसे ही इनमें होता है। तो they bask in the sun and absorb heat when their body temperature drops below the comfort zone, but move into the shade when the ambient temperature starts increasing. Some species are capable of burrowing, में छेद बनाते हैं मिट्टी के अंदर और वहां छिप जाते हैं, और वहां जो बाहर की इतनी गर्मी है उससे छिप जाते हैं ये। ये एक बड़ा टॉपिक था जो आज हमने डील किया। ये पूरे टॉपिक के जो बेहतरीन 75 क्वेश्चंस होंगे उसको हम करने वाले हैं। Unacademy पे स्पेशल क्लासेस चलती हैं रोज रात 9 बजे, रोज सुबह 9 बजे, रोज सुबह 9 बजे क्लास 11 की और रोज रात 9 बजे क्लास 12 की। और उसको अनलॉक करने के लिए ये KUMARLIVE कोड को यूज करेंगे। 360 बाय 360 हमारा टारगेट है। पढ़ो तो एक दीवाने की तरह, क्योंकि तुम्हें दुनिया का सबसे बेहतरीन डॉक्टर जो बनना है। ओके बच्चों, फिर मिलेंगे। इसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, उसको एनरोल कर लो। लाइव क्लास में प्रैक्टिस करते हैं इसके बेहतरीन 75 क्वेश्चंस। Bye bye, thank you.